नमस्कार, स्वागत है आपका MANTHAN कार्यक्रम में। मैं हूँ शालिनी सिंह। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक संकल्प लिया है, संकल्प भारत को विकसित भारत बनाने का संकल्प, और इस संकल्प की सिद्धि के लिए उन्होंने कई योजनाओं की शुरुआत की है। उज्ज्वला योजना, मुद्रा योजना, जनधन योजना और ऐसी तमाम योजनाएँ हैं जो भारत के विकास में मील का पत्थर साबित हो रही हैं। हम MANTHAN में हर बार चर्चा करते हैं इन्हीं योजनाओं पर और हमारी कोशिश होती है कि हम आपको इन योजनाओं से ज़्यादा से ज़्यादा रूबरू करा सकें। जैसा कि हम जानते हैं कि किसी भी योजना की सफलता का मूल मंत्र यही है कि जिनके लिए ये योजनाएँ तैयार की गई है उन तक ये योजनाएँ पहुँच सकें, और इसीलिए हम MANTHAN लेकर आते हैं अपने एक्सपर्ट्स के साथ, ताकि आपको वो पूरी जानकारी मिल सके जिसके आप हकदार हैं। आज भी हमारे स्टूडियो में दो खास मेहमान और एक्सपर्ट मौजूद हैं, उनसे हम बातचीत करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे इन योजनाओं के बारे में और किस तरह से ये योजनाएँ आगे बढ़ रही हैं इसके बारे में। हमारे साथ जो खास दो मेहमान साथ में हैं उनसे आपका परिचय कराते हैं। हमारे पहले मेहमान हैं वरिष्ठ पत्रकार प्रवीण बागी जी, बहुत स्वागत है सर आपका।
धन्यवाद।
और हमारे दूसरे मेहमान हैं प्रोफेसर रणबीर नंदन। प्रोफेसर, बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार, धन्यवाद।
प्रोफेसर रणबीर नंदन पटना विश्वविद्यालय में प्रोफेसर हैं और राजनीतिज्ञ भी हैं, इसलिए कई मसलों पर उनसे और भी चर्चा कर सकते हैं। तो आइए हम शुरुआत करते हैं अपने इस कार्यक्रम की, लेकिन उससे पहले हम आपको दिखाना चाहते हैं DD Bihar की तरफ से तैयार की गई एक विशेष रिपोर्ट।
पीएम मोदी ने एक नई स्कीम की घोषणा की है। इसका नाम है प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना। इसके लिए सरकार ने एक करोड़ से ज्यादा घरों की छतों के ऊपर सोलर लगाने का लक्ष्य रखा है। इसका मकसद गरीब और मध्यम वर्ग के बिजली के लिए खर्च हो रहे पैसों की बचत करना है। पीएम ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पोस्ट करके इस स्कीम की जानकारी दी। पीएम ने लिखा कि सूर्यवंशी भगवान श्री राम के आलोक से विश्व के सभी भक्तगण सदैव ऊर्जा प्राप्त करते हैं। इससे गरीब और मध्यम वर्ग का बिजली बिल तो कम होगा ही, साथ ही भारत ऊर्जा के क्षेत्र में आत्मनिर्भर भी बनेगा।
प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना से सबसे बड़ा फायदा गरीब और मध्यम वर्ग के लोगों को होने की उम्मीद जताई जा रही है। अभी इस वर्ग को बिजली के बिल के तौर पर अपनी कमाई का एक बड़ा हिस्सा खर्च करना पड़ता है। ऐसे में इस योजना से लोगों के जीवन में बड़ी सहूलियत तो पहुंचेगी ही, साथ ही लोगों के जीवन को और आसान बनाने की कवायद में बड़ा कीर्तिमान हासिल करती हुई भी नजर आएगी। आइए इस योजना से जुड़ी कुछ अहम बातें आपको बताते हैं। दरअसल सरकार आर्थिक रूप से कमजोर लोगों के घरों पर रूफटॉप सोलर इंस्टॉल करेगी। एक करोड़ घरों पर रूफटॉप सोलर लगाने का लक्ष्य रखा गया है। इन पैनलों में सोलर की प्लेट लगी होती है। पैनल में फोटोवोल्टिक सेल्स लगे होते हैं जो सौर ऊर्जा को बिजली में तब्दील कर देते हैं। ये बिजली वही काम करती है जो पावर ग्रिड से आई बिजली करती है। सोलर पैनल सिस्टम की मदद से घर में ही बिजली प्रोड्यूस की जाती है। पावर ग्रिड से मिलने वाली बिजली की तुलना में ये सस्ती और सुविधाजनक है। सोलर पैनल के लिए अलग से जगह की जरूरत नहीं, छत पर ही इसे रख सकते हैं। सोलर पैनल के लिए सरकार सब्सिडी देती है, जिससे खरीदना आसान होता है। सोलर पैनल की लाइफ 25 साल या इससे ज्यादा होती है। मरम्मत या मेंटेनेंस की जरूरत नहीं पड़ती। प्रदूषण नहीं होता, ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में भी कमी आती है। पर्यावरण का भी संरक्षण होता है। सरकार द्वारा शुरू की गई तमाम योजनाओं का लाभ लोगों तक पहुंचे और लोगों का जीवन और सुलभ हो पाए, इसके लिए प्रधानमंत्री लगातार प्रयासरत रहते हैं और समय-समय पर लोगों की जरूरतों का खास ध्यान भी रखते हुए कदम उठाते रहते हैं। ये वो महत्वपूर्ण पहलू हैं जो विकसित भारत की कड़ी को और मजबूत और सशक्त बनाती हुई नजर आएगी और दो तक विकसित भारत के लक्ष्य को साकार करने में एक अहम योगदान देती हुई नजर आएगी, जिसका फायदा लोगों के साथ ही पर्यावरण को भी मिलता हुआ नजर आएगा।
तो आइए हम अपनी चर्चा की शुरुआत करते हैं इस रिपोर्ट के बाद। और सबसे पहला सवाल मेरा प्रवीण बागी जी से होगा। सर, जैसा कि प्रधानमंत्री ने एक नई योजना की शुरुआत की है, यह है पीएम सूर्य घर योजना है और इसमें किस तरह की सुविधाएँ मिल सकती हैं आम आदमी को और क्या वो प्रक्रिया है जिसको अपनाकर वो अपने इसका लाभ उठा सकते हैं, हम आपसे ये जानना चाहेंगे।
बिल्कुल आपने ठीक कहा। जो न्यू इंडिया का कंसेप्ट है प्रधानमंत्री मोदी का, उसमें जो सबसे नई योजना है वो यह है सूर्य घर योजना। इसमें सोलर एनर्जी का ज़्यादा से ज़्यादा उपयोग करने पर बल दिया गया है और 15 फरवरी 24 को प्रधानमंत्री ने ये योजना, इस योजना की घोषणा की थी।
शुरू की।
इसमें सोलर पैनल लगवाने पर 40 परसेंट की सब्सिडी भी दी जाती है और छतों पर सोलर पैनल लगाने के लिए लोगों को प्रोत्साहन दिया जा रहा है ताकि जो बिजली पर निर्भरता है वो कम हो सके और सूर्य की ऊर्जा से घर रोशन हो सके, जो और काम होते हैं वो काम हो सके। अभी भी आप देखते हो कि बिजली हालांकि हिंदुस्तान के हर गांव में पहुंच चुकी है, हर घर में बिजली पहुंच चुकी है, मगर फिर भी कभी-कभी उसमें ट्रिप हो जाता है तो बड़ी परेशानी होती है।
परेशानी होती
तो वो परेशानी से निजात पाने के लिए और खर्च को कम करने के लिए, यानी ये आम आदमी के फ़ायदे के लिए ये योजना है, तो ये योजना लागू की गई है। इसमें अपने घर की छतों पर आप सोलर पैनल लगवा सकते हैं।
लगवा सकते।
उसके लिए जो विभाग है वहाँ संपर्क करना पड़ेगा, ऑनलाइन भी आवेदन किया जा सकता है और फिर उसके विशेषज्ञ जो हैं वो आके आपका घर देखेंगे, फिर उस हिसाब से कितने मेगावाट की ज़रूरत है आपको वो किलोवाट उतना वहाँ सेट कर देंगे। तो ये है कि दो किलोवाट तक की सौर ऊर्जा प्लांट लगाने पर तीस हज़ार रुपये प्रति किलोवाट सब्सिडी देने का प्रावधान है और तीन किलोवाट का सौर ऊर्जा का प्लांट लगाने पर अठहत्तर हज़ार रुपये सब्सिडी मिलती है। तो
जैसा कि मेरी जानकारी है, करीब सरकार ने इसके लिए पचहत्तर हज़ार करोड़ रुपए का आवंटन किया है। बड़ी राशि है और जाहिर तौर पे लोग फ़ायदा लेंगे अगर तो बहुत अच्छा उनके लिए रहेगा। लेकिन हम आपसे इसलिए ये चर्चा थोड़ा और आगे करना चाहेंगे कि पहले से भी सौर ऊर्जा को लेकर के, सोलर प्लांट्स को लेकर के सरकार की योजनाएं रही हैं, लेकिन जिस तरह का कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जो की जो कार्यशैली रही है वो वो अलग रही है, तो पहले की योजनाओं से थोड़ा अलग कह सकते हैं इसे, और किस तरह से ये और ज़्यादा बेहतर कर सकती है?
नहीं, पहले तो आपने ठीक कहा कि ये बहुत पहले से चला रहा है ये योजना, मगर ये इतनी लोकप्रिय नहीं थी और इसको आम आदमी एक अपने घर में सोलर एनर्जी का उपयोग करना चाहे तो उसमें बहुत कठिनाइयाँ उसको आती थी, तो उसको सलरी सरल बना दिया गया है।
बिल्कुल।
अब कोई भी आदमी इसकी सुविधा ले सकता है और इसमें सरकारी विभागों को इन्वॉल्व कर दिया गया है और सब्सिडी की राशि भी बढ़ाई गई है। और उसमें एक नई बात यह है कि अगर आप अपनी क्षमता से ज़्यादा का उत्पादन आपके यहाँ हो रहा है सोलर एनर्जी का, तो वो सरकार खरीद भी लेगी, तो उससे आपको आमदनी भी होगी, आपके घर का की बिजली तो चल रही है उससे, और जो ज़्यादा सरप्लस उत्पादन हो रहा है बिजली का तो वो सरकार खरीद लेगी और सरकार फिर उसको बेचेगी, तो सरकार की भी आमदनी है और उपभोक्ता की भी आमदनी है। ये एक नया कंसेप्ट इसमें जोड़ा गया है और इसके तहत योजना यह है कि मुफ्त बिजली सब लोगों को उपलब्ध हो जाए, उसके लिए पैसे ना देने पड़े। ऑनलाइन आवेदन की बात मैं नहीं कही कही ही, और हर गृहस्वामी इसका पात्र है, यानी इसमें कोई आरक्षण नहीं है, कोई भेदभाव नहीं है कि कौन लगा सकते हैं, अमीर लगा सकते हैं, गरीब लगा सकते हैं, किसी भी जाति वर्ग धर्म के लोग लगा सकते हैं, इसमें कोई भेदभाव नहीं है।
सिर्फ भारत का नागरिक होने की ज़रूरत है।
बिल्कुल, भारत का नागरिक आप हैं तो आप इसके पात्र हैं।
तो ये योजना धीरे धीरे लोकप्रिय हो रही है, मगर इसमें अभी भी लोगों की जितनी दिलचस्पी होनी चाहिए उतनी दिलचस्पी अभी नहीं हो रही है, क्योंकि लोगों को लग रहा है कि अभी लगाने से क्या होगा।
रुचि होनी चाहिए उधर। तो आप अपने, जैसा कि हमारे एक्सपर्ट बता रहे थे, आप न सिर्फ अपने लिए बिजली उत्पादन कर सकते हैं इस योजना का लाभ उठा करके, बल्कि आप पड़ोसी के घर में भी बिजली दे सकते हैं। तो बहुत अहम बात है ये। और जो कहते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जो विजन है, वो विजन भी इसमें दिखता है कि किस तरह से आप अपने लिए तो कर ही सकते हैं, लोगों की भी मदद कर सकते हैं, उन्हें भी सुविधाएं दे सकते हैं, और एक जो निर्भरता है आपकी सरकार पर, उससे आप उबर सकते हैं। बिजली कट हो गई, ये सारी समस्याएं आपके लिए नहीं रहेंगी अगर आप इस योजना का लाभ उठाते हैं। तो मेरे ख्याल से बहुत सारी चीज़ें हमारे एक्सपर्ट ने आपको बताई हैं और आप इसको जा कर के इसके बारे में पढ़ सकते हैं ऑनलाइन और इसके बारे में पूरी जानकारी लेके इसकी शुरुआत कर सकते हैं अपने घरों में। आ, आगे बढ़ते हैं हम अपने दूसरे मेहमान की तरफ, प्रोफेसर रणवीर नंदन जी। आप हमें स्किल इंडिया के बारे में कुछ बताइए, चूंकि आप खुद जो है वो प्रोफेसर हैं, युवाओं से आपका लगातार संपर्क रहता है, क्या बदलाव और किस तरह की नई ऊर्जा उनमें दिखती है स्किल इंडिया के आने के बाद?
<clears throat> सबसे पहले अपने दर्शकों को नमस्कार करता हूँ। और शालिनी जी, चूँकि मैं कैंपस में हूँ, पटना विश्वविद्यालय में हूँ, जियोलॉजी में प्रोफेसर हूँ, तो नित्य युवाओं से तो मुलाकात होते रहती है, उनके प्रॉब्लम्स को <clears throat> समझना पड़ता है। प्रधानमंत्री मानवर श्री नरेंद्र मोदी जी के बारे में कुछ एक शब्द ये कहना चाहता हूँ कि ऐसे राजनीतिक हैं जिन्होंने जीवन जीने के विभिन्न आयामों को उन्होंने पकड़ा है।
बिल्कुल।
तो जीवन जीने के विभिन्न आयाम कैसे हैं कि जब होश आ जाता है, छात्र से हुआ फिर आगे की जो ज़िंदगी आती है, तो उन्होंने चिंतन किया। और बात भी सही है कि हम सबको नौकरी नहीं दे सकते हैं, सरकारी नौकरी नहीं दे सकते हैं, सब कोई को प्राइवेट नौकरी भी हम नहीं दे सकते हैं। तो एक कौशल भारत मिशन माननीय प्रधानमंत्री जी ने इंट्रोड्यूस किया और आज उसकी व्यापकता आप देखिए कि लगभग डेढ़ करोड़ युवा हैं पूरे देश के जो कि प्रशिक्षित बने और कुशल बने। मैं आपको एक पटना का एग्जाम्पल देना चाहता हूँ। मुझे एक बार इनवाइट किया गया कि एक जगह आपको आना है कौशल विकास केंद्र में, तो ये बगल में कुर्जी हॉस्पिटल के बगल में एक सेंटर है। तो मैंने वहाँ देखा जाकर कि कॉफ़ी डे एक संस्था है, वह संस्था मैं देख रहा हूँ कि बिहार के ग्रामीण जिलों के लड़के और लड़कियाँ, संख्या लगभग होगी एक आध हज़ार, आठ दस क्लासरूम थे, ये बगल में ही उसका सेंटर है।
हम्म।
तो मैंने पूछा क्या हुआ, क्या तो जब से प्रधानमंत्री जी ने एक कौशल विकास कार्यक्रम चलाया है तो हम लोगों को इनको प्रशिक्षित करने के लिए कुछ राशि मिलती है और हम लोग इनको प्रशिक्षित करके उसी कॉफ़ी डे ऑर्गेनाइजेशन में अखिल भारतीय स्तर पर इनको अपॉइंटमेंट देते हैं और एक अच्छी खासी अच्छा खासा पैसा भी हम इनको दे रहे हैं।
वाह।
जी।
ये हम, मुझे लगता है कि चार वर्ष पहले की बात थी, तो मैंने देखा कि उस सेंटर में अनेकों ऐसे यूनिट वहाँ पर हैं जो बिहार के लड़कों को प्रशिक्षित कर रहे हैं और उनको एम्प्लॉयमेंट भी दे रहे हैं। तो बड़ा मतलब कि इंस्पायर्ड मैं हुआ। उसके बाद मैं फिर मतलब कि थोड़ा डीप में गया कि भाई आखिर कौशल विकास का जो ये कार्यक्रम चल रहा है तो इसका मतलब है कि एम्प्लॉयमेंट सॉल्व करने का एक बहुत बड़ा साधन है। और आज इस मिशन के तहत सरकार के, केंद्र सरकार हो, राज्य सरकार हो, 20 से अधिक केंद्रीय मंत्रालय और विभागों के माध्यम से देश भर में विभिन्न कौशल विकास योजनाएँ लागू की जा रही है। तो हमारे बहुत से जो यूथ हैं वो अपने सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के द्वारा वो बहुत मतलब अच्छा कर रहे हैं। और आप सुनते भी होंगे कभी अखबार में कि किसी टीम ने क्या किया, एक संचार का बहुत ज़्यादा अच्छा साधन विकसित कर दिया, एक एग्रीकल्चर का लोगों ने प्रयोग किया कि उसको लोन मिला और पता लगा कि कोइलवर के बगल में एक टीम है, वह ऑर्गेनिक जो है सब्जी जो है वो इस
बिल्कुल।
उगा रही है।
नियम के तहत उपजा रही है।
उपजा रही है।
तो एक ऐसा माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने एक ऐसा कार्यक्रम देश को दिया कि आज युवा जो है थोड़ा बहुत भी सिंसियर है तो उसको फिर कोई दिक्कत, आर्थिक दिक्कत नहीं होने आ रही है, पहली बात। दूसरी बात कि मैंने being a professor of university मैंने एक सजेशन भी दिया था कि आप ग्रेजुएशन में आप विभिन्न सब्जेक्ट में आप पढ़ाते हो, लेकिन एक इंट्रोड्यूस सरकार को ज़रूर करना चाहिए कि वह इंटरप्रेन्योरशिप की पढ़ाई करे विभिन्न मतलब कि यूनिवर्सिटीज़ में। मान लीजिए बीएससी फिजिक्स किए, बीएससी केमिस्ट्री किए, ये सब जो डिग्री दे रहे हैं, तो आप उसमें से भी 40-50 लड़कों को छांट कर उनको इंटरप्रेन्योर का आप ये दीजिए। ये कौशल विकास से ये संबंधित योजना हो और कल होकर जब वो पास आउट कर जाएं, उनको आप जिस मतलब विषय पर उनकी एक्सपर्टी होती है, फिर आप उनको लोन दे दीजिए, इंडस्ट्रियल एरिया में ज़मीन दे दीजिए और उसके बाद वो अपना बढ़िया से चलाएँगे।
हम्म। हम्म।
एक ऐसी व्यापक योजना है कि थोड़ा इसको हमको लगता है कि विश्वविद्यालय लेवल पर यदि इसको इंट्रोड्यूस कर दिया जाए तो बहुत से ऐसे ऐसे युवा जो हैं आकर्षित होंगे, एक अच्छा वातावरण बनेगा।
बिल्कुल। कर दिया जाए तो। हाँ। नहीं, एक चीज़ जो मैंने देखी, आपने भी महसूस की होगी कि पहले और अब की एक जो अ, अ, ध्यान जिस तरह से हम कहते हैं ना कि एक हिचक जो थी वो टूटी है। पहले जिस तरह से लोग जब जो हम काम करते हैं, अब आप प्लम्बर का ही काम ले अगर छोटे मोटे तो स्तर पे, तो देखें कि पहले एक हिचक दिखती थी युवाओं में कि मैं इस फील्ड में नहीं जा सकता क्योंकि ये एक छोटा काम है, और उस तरह की जो मानसिकता एक कहीं थी वो बड़ी तेजी से बदली है। एक कॉन्फिडेंस दिख रहा है युवाओं में क्योंकि वो स्किल्ड है और कंपनियों को भी उन्हें एक्सेप्ट करने में, उन्हें रखने में कहीं कोई हिचक नहीं हो रही क्योंकि सरकार की तरफ से उन्हें इस बात के लिए अप्रशिक्षित कर दिया गया है। तो एक बड़ा अलग तरह का कॉन्फिडेंस दिखता है युवाओं में। उन्हें पता है कि उनके लिए अब दरवाजे सा, हर सारे दरवाजे खुल गए हैं और वो जहाँ जा रहे हैं उन्हें पूरा सम्मान मिलेगा, चाहे वो काम क्या कर रहे हैं इससे फर्क नहीं पड़ता क्योंकि वो वो स्किल्ड है। ये जो चीज़ थी ये पहले कहीं छूटी लगती थी इस योजना के पहले, आप महसूस करते हैं ये?
तो मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ कि पहले था कि परिवार कन्फाइन था, मर्द कमा रहे थे। आज क्या है कि आप देखिएगा कि हर मोहल्ले में आठ दस बुटीक चल
चल रहे हैं।
चल रहा है जी,
रहे हैं। उन बुटीक को जो महिलाएँ हैं उनको भी इस कार्यक्रम के तहत पचहत्तर प्रतिशत उनको लोन मिल जा रहा है और दे स्टार्ट्स वो प्रारंभ कर रही हैं।
बिल्कुल।
और हमको लगता है कि जिन लोगों ने ऐसा प्रयोग किया है तो उनका जो है कि हर जगह कहाँ जा रहे हैं, आप घर की महिलाओं से पूछे भाई उस बुटीक में हम जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, तो जा रहे हैं उस सैलून में जा रहे हैं।
हम्म।
बहुत सी महिलाएँ सैलून चला रही हैं, बुटीक चला रही हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल।
मतलब अब जो प्रोफेशन जो है वह कोई कन्फाइन नहीं रहा और लोगों के मन में एक माननीय प्रधानमंत्री जी ने एक जज्बा कायम ये किया है कि हम मेहनत करेंगे तो मेहनत करने के बाद मिलेगा और पैसा भी मिलेगा, सम्मानित जीवन हम जिएंगे।
नहीं रहा है। बिल्कुल। हम्म। और सम्मान हमें मिलेगा और पैसा भी मिलेगा। जी जी जी।
ऐसा हमारे प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी ने ऐसा किया है देश में।
और ये स्किल डेवलपमेंट का एक सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि खुद को तो रोज़गार मिलता ही है, वो दो चार पांच लोगों को और रोज़गार देते हैं अपने साथ, तो ये रोज़गार का एक बड़ा विस्तार हो रहा है अवसर का।
ये बदलाव आए। हम्म। रोजगार देते हैं और विस्तार हो रहा है और वो अपने साथ के आसपास के लोगों को एक जज्बा भी दे रहे हैं कि आप भी बेहतर कर सकते हैं, आपके पास भी बहुत बहुत ज़्यादा कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, आपके लिए एक सेंटर खुला है, आप वहाँ जाएं, स्किल लें और आप बेहतर होकर के और परिष्कृत होके निकले।
और अब जो प्रोफेशन जो है वह कन्फाइन नहीं है। आप इधर एडवर्टाइजमेंट में देखिएगा कि बहुत सा ऐसा ऐड अभी आ रहा है, कुछ लड़कों ने एक टीम बना लिया, आपकी कहीं गाड़ी ख़राब है तो आप इस नंबर पर फ़ोन कीजिए, आपको तुरंत जो है आपकी गाड़ी आपके दरवाजे पर आ जाएगी, बनवाना है बन जाएगी, सर्विसिंग करना है, एक स्टार्टअप प्रोग्राम लोगों ने चला लिया, भाई आप इस कॉल इस पर कॉल कीजिए, आपकी गाड़ी जो है सर्विसिंग करके पहुंचा देंगे।
बन जाएगी। बिल्कुल। हम्म।
मतलब एवरीवेयर एक जो संभावनाएँ आ गई रोजगार की, यह बहुत बड़ी बात है आज के समय में।
बिल्कुल, बड़ी बात।
और हमको लगता है कि भारत को स्वावलंबी बनने में हमारे प्रधानमंत्री ने जो निर्णय जो लिया है, तो हमको लगता है कि वो दिन दूर नहीं है कि प्रत्येक यूथ जो है उसके हाथ में काम रहेगा और वो पूरे विश्व को वो प्रभावित करेगा, देगा।
बिल्कुल, आत्मनिर्भर भारत। हाँ। और वो नौकरी मांगेगा नहीं, नौकरी देगा। बिल्कुल, ये चल पड़ा है।
हम्म, देश उस दिशा में चल पड़ा है। हाँ।
एम्प्लॉय नहीं रहेगा, एम्प्लॉयर रहेगा।
बिल्कुल बिल्कुल। चलिए हम आगे बढ़ते हैं अपनी चर्चा में और अब बात कर लेते हैं किसानों की, क्योंकि हमारा देश किसान किसानों का देश माना जाता है। और किसान सम्मान निधि, पहली बार शायद किसी ने सोचा कि किसानों को सम्मान दिया जाना चाहिए और सम्मान इस तरह का कि उनकी वित्तीय मदद भी की जाए, उनकी चिंता की जा रही, वो जो देश की चिंता कर रहे हैं उनकी चिंता पहली बार इस योजना में की गई। आपको लगता है सर कि आ, क्या इसने ग्रामीण अर्थव्यवस्था में भी बहुत मूलचूल परिवर्तन लाया है?
परिवर्तन तो इससे आया ही है और सबसे बड़ी बात यह है कि किसान अब गौरव का अनुभव करता है कि केंद्र सरकार उसको पैसे दे रही है, उसकी मदद कर रही है, उसके साथ खड़ी है। तो इससे उसके अंदर एक जो आत्मविश्वास आता है वो बहुत फ़ायदा करता है उनके जीवन में, उनके खेती में, उनके घर परिवार को संभालने में इसका बड़ा लाभ उनको मिलता है।
आत्म
अभी साल में छः हज़ार किसानों को दिया जा रहा है, छः हज़ार रुपये प्रति साल किसान निधि के तहत प्रधानमंत्री की ओर से, और वो ऑनलाइन उनके अकाउंट में आ जाता है।
आ जाता है,
ये जनधन के तहत जो खाते खोले गए थे सारे लोगों के, तो उसका फ़ायदा ये हो रहा है कि अब इसमें कोई बिचौलिया नहीं है, सीधे प्रधानमंत्री वहाँ से एक बटन दबाते हैं और सबके अकाउंट में जो लाभुक लोग हैं उनके अकाउंट में पैसे चले जाते हैं। तो इससे पचहत्तर करोड़, पचहत्तर हज़ार करोड़ से अधिक की राशि इस योजना पर खर्च हो रही है अभी। और जो लाभान्वित होने वाले किसान हैं उनकी संख्या लगभग नौ करोड़ है पूरे देश में। और ये योजना शुरू हुई थी 24 फरवरी 2019 से। तो ये एक बड़ी योजना है और जब पैसे आते हैं तो किसानों के घर में समझिए कि उत्सव का माहौल रहता है।
उत्सव का माहौल होता है,
तो कि सब लोग अपनी अपनी फरमाइश लेके आते हैं। हालांकि राशि कम ही है, मगर फिर भी एक उसका माहौल जो बनता है बहुत पॉजिटिव माहौल बनता है घर में।
माहौल। बिल्कुल बिल्कुल। एक एक जो संदेश जाता है जब प्रधानमंत्री ये राशि देते हैं खाता खाता में, तो वो जो चीज़ जाती है, एक मैसेज जाता है कि किसानों को सीधे डायरेक्ट प्रधानमंत्री जो है वो जोड़ रहे हैं अपने आप से।
जोड़ रहे हैं।
ये एक बहुत बड़ी फीलिंग होती है किसानों को और एक आत्मविश्वास जगह है कि अब वो अकेले नहीं हैं। अगर उनकी मुश्किलें आती हैं, परेशानियां आती हैं, जैसा कि हम देख रहे हैं कि किस तरह से मौसम का चक्र बदल रहा है और उससे किसानों की समस्याएं बढ़ रही हैं, तो वहाँ पे वो एक आत्मविश्वास देता है उन्हें कि सरकार उनके साथ है। लेकिन जी, कुछ बोलना चाहते हैं आप?
नहीं, एक विषय में इसमें प्रवीण जी ने बड़ा अच्छा से डिफाइन इसको कर दिया। मेरा कहना एक है कि इस निर्णय से प्रधानमंत्री जी ने जो ये निर्णय किया तो खेती में महाजनी प्रथा को उन्होंने करीब करीब ख़त्म कर दिया। क्या था पहले कि किसी गरीब किसान के पास एक कट्ठा, दो कट्ठा, एक बीघा यदि ज़मीन है, पैसे के बिना वो खेती नहीं कर पा रहे हैं। वो महाजन के पास गए, महाजन से कमिटमेंट हुआ कि जो फसल तुम अपने खेत में लगाओगे वो पैसा हम दे रहे हैं, आधा फसल हमारे पास आ जाएगा।
हम्म हम्म।
बिल्कुल।
ये बहुत बड़ी, ये समझिए कि दुखद घटना और स्थिति थी। माननीय प्रधानमंत्री जी ने ये जो किसान सम्मान निधि योजना और किसानों को जो पैसा देने का जो प्रावधान बनाया, और ये भी बनाया कि आप खेती के लिए आपको ईजिली जो है अनेक संस्थाओं से आपको लोन मिलेगा और उसके बाद फिर जो लाभांश होगा फिर आप उसको जमा कर दीजिए। तो इससे जो महाजनी प्रथा जो ख़त्म हुई है और उसका लाभ ये हुआ है कि जो छोटे-छोटे जो किसान थे महाजनी प्रथा से जो त्रस्त थे और पैसा नहीं चुका पाए, वही जो अतिवृष्टि अनावृष्टि फसल बर्बाद हो गई,
हम्म हम्म।
बिल्कुल।
उनकी ज़मीन जो है महाजन लोग छीन लेते थे, लिखवा लेते थे। यह बहुत बड़ी बात है, ए, हुई है। और मानवर प्रधानमंत्री जी ने जो ये निर्णय लिया, तो चूँकि हमारा देश जो है वह किसानों पर निर्भर देश है, 80% आबादी जो है वो कृषि मतलब से संबंधित है, उसको प्रधानमंत्री जी ने धीरे-धीरे महाजनी प्रथा से मुक्त कर रहे हैं, उसको इंडिपेंडेंट बना रहे हैं।
किसानों का देश है।
तो ये एक बहुत बड़ी बात है। और जब किसान की आर्थिक स्थिति सही हो जाएगी तो देश की आर्थिक स्थिति ऐसे ही सही हो जाएगी। ये बहुत बड़ा प्रधानमंत्री जी का ये कदम रहा।
बिल्कुल।
चलिए तो अब आगे बढ़ते हैं, एक और सवाल ले लेते हैं आपसे। मेरा सवाल है आयुष्मान भारत, नाम से आप समझ सकते हैं कि कितना अहम है ये, और पहली बार शायद किसी योजना ने ये गरीबों को आत्मविश्वास दिया कि जब उनका स्वास्थ्य उनके साथ नहीं होगा तो उनके साथ कौन होगा। आयुष्मान भारत के आने के बाद आपने क्या कुछ बदलाव देखे हैं स्वास्थ्य सुविधाओं में, हेल्थ सेक्टर में, और आगे आप किस तरफ से जाता तरफ जाता देखते हैं इसको?
शालिनी जी, मैंने प्रारंभ में कहा था कि मानवर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जीवन जीने के विविध आयामों को बड़ा माइन्यूटली अध्ययन करके और उस पर काम उन्होंने किया है। जब सितंबर 23 सितंबर 2018 को यह जो आयुष्मान भारत योजना या प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना जब प्रारंभ की गई थी तो मान्यवर प्रधानमंत्री जी के विजन में एक यह बहुत बड़ी बात थी। उन्होंने जो सपना देखा था और चाहे उन्होंने फील किया और जिस स्तर से और जिस तकलीफ से मानवर प्रधानमंत्री जी ने अपने जीवन की शुरुआत की, तो निश्चित रूप से जो तकलीफ को देखेगा तो वह ज़रूर वैसी बातों पर चिंतन करेगा जो एक आम आदमी के लिए सुविधाजनक हो। साथ ही साथ दो वित्तीय वर्ष में लगभग 16.7 करोड़ से अधिक आयुष्मान कार्ड बनाए जा चुके हैं। उसके बाद विभिन्न योजनाओं को सुनिश्चित रूप से पहुंचाने के लिए, इन योजनाओं को पहुंचाने के लिए हमारे बिहार के माननीय मुख्यमंत्री जी नीतीश कुमार जी ने भी बहुत मेहनत किया है और बिहार में लगभग अभी दो पॉइंट बानवे करोड़ लोगों के पास आयुष्मान कार्ड है।
बिल्कुल। आयुष्मान कार्ड है, आयुष्मान भव, ये आशीर्वाद है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का और उन्होंने अपने गरीब जनता के लिए ये उपलब्ध कराया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो योजनाएँ शुरू की है उनको लेकर हम मंथन ही नहीं समुद्र मंथन भी कर सकते हैं, लेकिन हमारे पास समय का अभाव है। हम अपने दोनों मेहमानों प्रोफेसर रणबीर नंदन जी का और प्रवीण बागी जी का धन्यवाद करते हैं हमारे DD Bihar के स्टूडियो में आने के लिए और इतनी सारी जानकारी देने के लिए। आज मंथन यहीं तक। DD Bihar पर आप देखते रहिए कार्यक्रम। नमस्कार।